Hello friends, welcome to my YouTube channel the pet vision. This is Sahil Malik, your host and your vet. तो गाइस आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं constipation in dog. तो गाइस आज हम चर्चा करेंगे कि constipation क्या होता है dogs के अंदर, क्या उसके causes होते हैं और बेसिकली क्या आपको सिम्टम्स देखने को मिलेंगे। और आज की वीडियो में हम आपको एक फर्स्ट एड भी बताने वाले हैं या एक इमरजेंसी मेडिसिन बताने वाले हैं ताकि आप अपने डॉग को बचा सको constipation नाम की कंडीशन से। बेसिकली गाइस constipation को जानने से पहले आपको ये ज़रूर पता होना चाहिए, constipation कोई भी एक बीमारी नहीं है, ये एक कंडीशन होती है, बॉडी की एक सिचुएशन होती है जो कुछ ऐसे कारण होते हैं जिनकी वजह से हो जाती है। तो बेसिकली गाइस constipation क्या होता है, यानी आपके जो डॉग की जो बाउल जो मूवमेंट होती है या बेसिकली जिसको हम बोल देते हैं जो पोटी वगैरह नहीं होती, तो गाइस वो एक constipation कहलाती है, जैसा ह्यूमन बींग्स में भी आपको पता होगा। अगर हम डेफिनेशंस की बात करें तो inability to pass a normal stool that is known as constipation. तो गाइस constipation के कुछ causes क्या है जो बेसिकली आपके डॉग के अंदर होता है। सबसे पहले कारण है गाइस, आप अपने डॉग को मान लो कम एक्सरसाइज करवाते हो या बेसिकली लैक ऑफ एक्सरसाइज आपको देखने को मिलता है। अगर आप अपने डॉग की डाइट पुअर रखते हो, अच्छा खाना नहीं दे रहे हो, तब ऐसी प्रॉब्लम हो सकती है। अगर आप डॉग की डाइट के अंदर फाइबर कंटेंट कम दे रहे हो, बेसिकली यानी नॉन फाइबर वाली आप जो डाइट दे रहे हो, तब ऐसी सिचुएशन आपके डॉग को फेस करनी पड़ सकती है। अगर गाइज आपके डॉग की बॉडी के अंदर किसी भी तरह की ब्लॉकेज हो चुकी है, यानी बेसिकली कोई भी गार्बेज वगैरह खा गया है, मिट्टी वगैरह खा गया है, बोन्स वगैरह खा गया है, या जिसे हम बेसिकली ग्रेवल्स बोल देते हैं, ग्रेवल्स भी खा गया, या कोई प्लांट्स वगैरह खा जाता है, उसकी वजह से आपके डॉग की जो इंटेस्टाइन वगैरह है वो ब्लॉक हो जाती है। जो एनस वाला जो रीजन होता है, रेक्टम जो होता है वो ब्लॉक हो जाता है, जिसकी वजह से constipation होने की पॉसिबिलिटी भी आ सकती है। और गाइस एक मैटर करता है एज। अब गाइस आपका डॉग अगर काफ़ी ज़्यादा एज्ड है तब भी ऐसा हो सकता है। और गाइस आपके डॉग के अंदर बेसिकली एक हाइपोथायरॉयडिज्म नाम की कंडीशन आ जाती है, इस सिचुएशन के अंदर भी ऐसा हो सकता है। अगर रीनल इश्यूज है यानी जो यूरिन से रिलेटेड प्रॉब्लम है तब ऐसा प्रॉब्लम हो सकती है। अगर आपके डॉग का जो हमारा प्रोस्टेट जो ग्लैंड होता है dogs के अंदर पाया जाता है, अगर वो एनलार्ज हो चुका है तब ऐसा प्रॉब्लम हो सकती है। अगर जो एनल ग्लैंड जो ओपनिंग होती है उसमें प्रॉब्लम होती है तब ऐसा प्रॉब्लम हो सकता है। तो उसके अंदर भी आपके डॉग को constipation से सफ़र करना पड़ सकता है। अगर आप अपने डॉग को पानी कम दे रहे हो यानी वो डिहाइड्रेशन का अगर शिकार हो गया तब भी constipation आपके डॉग को हो सकती है। और साथ में ही अगर आपके डॉग को किसी भी तरह की स्पाइनल इंजरी है तब आपके डॉग को फेस करना पड़ सकता है।
कुछ मेडिकेशंस भी ऐसी ऐसी होती है गाइस जो आप बिना पूछे अपने डॉग को दे रहे हो, तो उसकी वजह से भी आपके डॉग को constipation से फेस करना पड़ सकता है। अगर किसी भी तरह की कोई भी सर्जरी हुई है तब ऐसा प्रॉब्लम हो सकता है, स्ट्रेस की सिचुएशन आ सकती है, ट्रॉमा भी हो सकता है आपके डॉग को। अगर ट्रॉमा है तो ये भी एक कारण हो सकता है constipation का। अगर गाइस जो एनल जो रीजन होता है या बेसिकली जो पेल्विक जो कैविटी होती है, अगर वहां पे किसी तरह की कोई भी इंजरी हो गई है तब भी आपका डॉग constipation नाम की कंडीशन से सफ़र कर सकता है। तो गाइस अब हम बात करते हैं इसके सिम्टम। तो गाइस जैसा कि आपने देखा कि causes कितने ज़्यादा causes थे, तो गाइस ये मैंने causes जो उठाए हैं पर्सनल एक एक्सपीरियंस है और बेसिकली एक जो फिजिकल जो अपीयरेंस हमको देखने को मिलती है या बेसिकली उसके पीछे क्या रीज़न हो सकते हैं, एज ए वेट मैं आपको ये चीज़ें बता रहा हूँ। देखिए गाइस constipation जो हो सकती है उसके बहुत सारे रीज़न होते हैं। अगर गाइस आपका डॉग लंबे समय से constipation से सफ़र कर रहा है तो इमीडिएटली वेट के पास जाओ, ट्रीटमेंट करवाओ, बहुत सारी प्रॉब्लम्स होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। बेसिकली आपको सिम्टम क्या देखने को मिलेंगे, डेफिकेशंस इम्प्रॉपर वे में होगी, डेफिकेशन करने में प्रॉब्लम आएगी, यानी आपका जो डॉग है पोटी करने के लिए बैठे तो होगा बट वो नहीं कर पाएगा। आपके डॉग की अगर पोटी वगैरह आ रही है तो आपको वो पोटी जो है हार्ड पेबल लाइक दिखेगी, यानी बेसिकली वो थोड़ी हार्ड दिखेगी। आपका डॉग स्ट्रेनिंग कर सकता है, लेकिन स्ट्रेनिंग तो वो करेगा बट गाइस उसके अंदर जो स्टूल है वो पास ही नहीं हो रहा, तो ये एक सिम्टम देखने को मिलेगा। आपका डॉग डिस्कम्फर्ट से सफ़र करेगा, पेनफुल हो सकती है डेफिकेशन, यानी जब वो डेफिकेशन करेगा तो प्रॉब्लम हो सकती है उसके एनल ओपनिंग में, एनल रीजन में, और वो कराह की एक आवाज़ कर सकता है, यानी जिसे हम बोलते हैं ना कराने की आवाज़। आपके डॉग का अगर स्टूल आ रहा है तो उसके साथ म्यूकस भी आ सकता है और आपके डॉग के स्टूल में कई बार तो ब्लडी स्टूल भी देखने को मिलता है। तो गाइस ये भी एक रीज़न है। अगर बहुत सारे कमेंट्स आए थे, वो बोल रहे थे कि सर हमारे डॉग के जो हम पोटी है उसके अंदर ब्लड आ रहा है, तो गाइस ये एक constipation का हो सकता है। तो गाइस बेसिकली आपको सिम्टम्स ये देखने को मिलेंगे। तो गाइस अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको वो फर्स्ट एड या वो कौन सी ऐसी मेडिसिन है जो घर पे रखनी चाहिए ताकि आपका डॉग इस सिचुएशन से सफ़र ना करें। तो गाइस जैसा कि स्क्रीन पे नजर आ रहा होगा, डिक्टोन प्लस के नाम से ये सिरप आती है, हिमालय की सिरप है। देखिए गाइस एक बात ज़रूर ध्यान देना, मैं आपको फर्स्ट एड बता रहा हूँ। अगर आपका डॉग ज़्यादा प्रॉब्लम से सफ़र कर रहा है तो नियर बाय वेट के पास जाओ और एक प्रॉपर एक ट्रीटमेंट लो ताकि आपके डॉग की जान भी बच सके और हेल्दी रहे आपका डॉग। constipation एक अगर एक कंडीशंस के बारे में अगर हम बात करते हैं dogs के अंदर होने वाली, तो गाइस constipation एक लार्ज एक कंडीशन है, ठीक है, ध्यान देने वाली बात है। प्रॉब्लम आपके डॉग को फेस करनी पड़ सकती है और फिर बाद में आपको ही प्रॉब्लम होगी अगर समस्या बढ़ जाती है तो। गाइस ये जो डिक्टोन प्लस जो सिरप है आप 1 ml morning में और 1 ml शाम को दे सकते हो। अगर गाइस आपका डॉग थोड़ा सा बड़ा होता है, बेसिकली 1 साल से बड़ा होता है, तो थोड़ी डोज बढ़ाते रहो, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होगा।
बट गाइज ये ज़रूर ध्यान देना, आपको देना तभी है जब आपके डॉग को constipation हो, या बेसिकली जो सिंपल इंडाइजेशन भी बोल देते हैं, अगर वो ऐसी प्रॉब्लम है तब उस सिचुएशन के अंदर भी आप डिक्टोन प्लस नाम की ये सिरप दे सकते हो। अगर गाइज आप सिंपल इंडाइजेशन के बारे में जानना चाहते हो तो हमारे चैनल पे ऑलरेडी एक वीडियो बनी हुई है, आप हमारे चैनल पे विजिट करके हमारी वीडियोज़ की जो लिस्ट है उनको देख सकते हो और उसके अंदर आपको सिंपल इंडाइजेशन मिल जाएगा। Thank you so much for watching this and please do like, subscribe, comment and share. Thank you so much.